सत श्री अकाल बेटा जी, थोड़ा सा रिफ्रेशर है ये Plus 1 के कॉन्सेप्ट का angular Velocity और Linear Velocity के रिलेशन में। Linear Velocity या ज़्यादातर हम जब वेलोसिटी बोलते हैं तो लीनियर ही बात कर रहे होते हैं, वो होती है कि कितनी डिस्प्लेसमेंट कर रहे हैं आप पर यूनिट टाइम। और angular Velocity जो रिलेटेड है वो रोटेशन से रिलेटेड है, घुमाव से रिलेटेड है। जब भी कोई चीज़ रोटेट करती है, कुछ एंगल वो ट्रेवर्स करती है, ट्रेस करती है पर यूनिट टाइम, तो उसके मापदंड को, उसके मेजर को हम बोलते हैं angular Velocity। इसका रिलेशन है v is equal to r omega. जो हमारा ओमेगा है, इस ये है हमारा angular Velocity, तो इसको इस साइन से हम डिनोट करते हैं। ये जो v यहाँ पे लिखा है, ये मैंने लिखा है Linear Velocity को, Linear Velocity। और r क्या है यहाँ पे? R है रेडियस, यानी कि जो रेडियस होगा जिस पर वो रोटेशन हो रही है, कोई सर्कल है उसका जो रेडियस होगा उसे यहाँ पर लिखा जाता है। यानी कि v एक तरह से ओमेगा के बराबर ही है, बट सबसे इंपॉर्टेंट चीज रेडियस मैटर करेगा, रेडियस पे डिपेंड करेगा। रेडियस बढ़ेगा तो देखते हैं क्या फर्क पड़ता है। अब देखिए, इस चीज को समझने के लिए आपको एक एग्जाम्पल दिमाग में रखना होगा। जैसे अगर मैं ये पेन ले लेता हूँ, देखिए इस पेन को ऑब्जर्व कीजिए अच्छे से। अब मैं इसको रोटेट कराऊंगा, इसे कुछ angular Velocity दूंगा, तो ये जो टिप है इस पर ही ध्यान दीजिए, अभी पूरे पेन पर नहीं। तो जब मैंने इसको रोटेट कराया तो एक आर्क जैसी बना रहा है, सर्कल जैसा, और यहाँ 90 डिग्री पे इसको रोक दिया। अब थोड़ा सा angular Velocity बढ़ाता हूँ, जल्दी से यहाँ रख दिया। तो हम कह सकते हैं वेलोसिटी की बात करें, वेलोसिटी के मतलब ये जितना डिस्प्लेसमेंट यहाँ तक कवर कर रहा है उसमें कितना टाइम लिया। अगर वो टाइम मान लें और जो डिस्प्लेसमेंट कवर कर रहे हैं उसको डिवाइड कर दे टाइम से, तो हमें वेलोसिटी मिल जाएगी इस टिप पॉइंट की। दोबारा से देखिए, ये आपको किसी स्पीड से जाता हुआ दिख रहा है, किसी वेलोसिटी से जाता हुआ दिख रहा है, तो हम उसको बोलेंगे Linear Velocity, जो हम कैलकुलेट कर रहे हैं v। Angular Velocity क्या हो जाएगा, क्योंकि ये जो पेन है इसने कितना एंगल ट्रेवल कर लिया है, यहां से यहां तक 90 डिग्री, या पाई बाय टू रेडियन बोलते हैं अगर रेडियंस में हमें डिग्री लेनी हो, तो पाई बाय टू रेडियन इसने कवर किया। जितना भी टाइम हो, pi by two divided by one second, अगर एक सेकंड ले रहा है, अगर दो सेकंड लेगा तो पाई बाय टू या 90 degree divided by two second. So depend करेगा कि हम एंगल कितना ट्रेवल कर रहे हैं। क्या दोनों चीजें सेम रहेंगी, यानी कि वेलोसिटी और ओमेगा क्या सेम रहेगा? देखिए अब ऑब्जर्व करते हैं जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इस पॉइंट की वेलोसिटी, ये जो टिप है इसकी वेलोसिटी और यहां जो पॉइंट होगा मिड में, क्या वो दोनों सेम वेलोसिटी से जा रहे हैं? देखिए लग रहा है ना ये स्लो? अगर नहीं लग रहा तो थोड़ा और पास आ जाइए। जहां पर मेरा ये, जहां से इसको मैंने पकड़ा हुआ है, यहां से, ठीक है, यहां इस पॉइंट से, इस पॉइंट से, इस पॉइंट की जरा ऑब्जर्व कीजिए Linear Velocity. देखा, ये ज्यादा स्पीड से या वेलोसिटी से जा रहा है और ये कम वेलोसिटी से जा रहा है। ये हमने की ऑब्जर्वेशन ऑफ Linear Velocity. अब हम करेंगे ऑब्जर्व angular Velocity, यानी कि अब इस पॉइंट को कंपेयर करते हैं और इस पॉइंट को कंपेयर करते हैं, यहां इस पॉइंट को। तो इस पॉइंट पे जब ये, ये जो टिप है यहां पहुंच जाएगी तो मुझे बताइएगा कितना एंगल ट्रेवर्स हुआ। और ये मान लीजिए मैं एक सेकंड ले रहा हूं, 90 डिग्री इसने ट्रेस किया एक सेकंड में, मान लीजिए एक सेकंड में ने ये काम किया। अब आ जाइए सेकंड पॉइंट पे, यहां पे इस पॉइंट पे फिर एक सेकंड लगाया। अब कितना एंगल ट्रेवल किया इस पॉइंट ने, अरे इसने भी 90 किया, यानी कि ओमेगा दोनों का सेम है, चाहे ये ज्यादा वेलोसिटी से जा रहा है, बट अगर एंगुलर स्पीड की बात करें तो both have the same angular speed, because ये भी 90 डिग्री लेगा और ये भी 90 डिग्री लेगा। What about this point, ये भी 90 डिग्री लेगा। देखिए बीच वाला ये भी तो 90 डिग्री ही कवर करेगा ना एक सेकंड में। तो इस तरह से हमें वेलोसिटी और जो ओमेगा में है वो रिलेशन हमें दिमाग में रख लेना चाहिए। पंखा सबसे अच्छा एग्जाम्पल है इसका। देखिए अपने फैन को समझते हैं, क्योंकि रोटेशन की बात होगी। यहां पर मैंने कुछ एक फैन के विंग बना दिए हैं और ये पॉइंट जो है इसे ध्यान से देखिए। अब फैन ऑन हुआ, इस तरफ से घूमेगा, इस तरफ से इस तरफ को जाएगा, रोटेट सपोज कीजिए इस तरफ हो रहा है। तो इस पॉइंट में ये है हमारा पॉइंट ए और ये है हमारा पॉइंट बी। तो जब ये घूमेगा वेलोसिटी किसकी ज्यादा होगी, Velocity of A will be more और less than B, will be more than B. Velocity ज्यादा हो गई, ज्यादा स्पीड से घूमेगा, यही तो पंखा ही तो हो गया ना। जो ये और दो पॉइंट अगर कंपेयर करें किसकी वेलोसिटी कम है, बोलेंगे ये जो बीच वाला जहां पे टिप रखी है इसकी कम है, जो सबसे टिप है जो वो ज्यादा वेलोसिटी से घूमेगा। यानी कि जितना आप नीचे जाते जाएं, जितना रेडियस कम करते जाएं, उस हिसाब से आपकी वेलोसिटी भी कम होती जाएगी। इस पॉइंट पे देखिए इसकी तो बहुत ही कम वेलोसिटी है अगर टिप से कंपेयर करें तो। यहां पर ये दो पॉइंट ही कंपेयर किए हमने, फैन को देख लीजिए, आपको बिल्कुल समझ आ जाएगा मैं क्या बोल रहा हूं। और ये देखिए velocity of A will be more than B. What about angular velocity? But angular velocity will be ज्यादा होगी कम होगी, same for both A and point B, क्योंकि जब ये पॉइंट यहां पहुंच जाएगा, ये पंखा यहां पहुंच जाएगा, ए ने कितना डिग्री कवर कर लिया होगा, कितना रेडियन अगर बात करें तो कितना कवर कर लिया होगा, 90 और पाई बाय टू। और व्हाट अबाउट दिस पॉइंट, ये वाला पॉइंट है, इसने कितना डिग्री कवर कर लिया होगा, देखिए दोबारा से ऑब्जर्व कीजिए, इस पॉइंट ने कितना कर लिया होगा, ये देखिए घुमाइए इसको, अरे ये भी तो 90 या पाई बाय टू रेडियन ही कवर कर रहा है उतने ही टाइम में, यानी कि दोनों की angular Velocity, रोटेशन की वेलोसिटी जो है वो सेम रहेगी। तो इस तरह से दोनों का रिलेशन हम समझ सकते हैं। अब पहली ऑब्जर्वेशन जो की थी उसको समझते हैं रेडियस के हिसाब से, यानी कि देखिए ए और बी में फर्क क्या है। सर बी का रेडियस जो रोटेट करेगा ये छोटा सा रह जाएगा और ए का रेडियस देखिए कितना ज्यादा है, बड़ा है, राइट। तो जिसका आर ज्यादा होगा उसका वेलोसिटी भी ज्यादा होगा, क्योंकि ओमेगा तो दोनों का सेम है, दोनों ओमेगा अगर कैलकुलेट करेंगे सेम ही आएंगे, ये भी 90 ये भी 90, उतने टाइम में पर यूनिट टाइम पे हम निकाल सकते हैं, तो ये तो सेम ही है, तो फर्क क्या डालेगा, रेडियस डाल देगा। जैसे ही बड़ा करोगे रेडियस, जैसे ही बड़ा करोगे रेडियस वेलोसिटी भी बढ़ती जानी है। और अगर रेडियस कम कर दिया, ये देखिए बी पॉइंट पर आ गए, तो हमारा रेडियस छोटा सा हो गया, सिर्फ इतना सा ही रेडियस रह जाएगा यहां से यहां तक। तो रेडियस कम कर देंगे, अगर रेडियस कम कर देंगे तो वेलोसिटी भी कम हो जाएगी, और वही तो हम ऑब्जर्व करते हैं। अब क्वेश्चन करते हैं जब सेंटर पे क्या हो जाएगा, यहां तो रेडियस रहेगा ही नहीं, तो सिर्फ चीजें रोटेट ही होंगी, आपको वेलोसिटी दिखेगी नहीं। इसलिए सबसे शांत जो फैन में कोई चीज है जो ज्यादा घूम नहीं रही वेलोसिटी से, वो कौन सा पार्ट है, सेंटर ही तो है। क्यों? उसकी वेलोसिटी होती ही नहीं। तो इस हिसाब से हम V R, V is equal to R omega relation समझ सकते हैं। Thank you.